हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Tim Ratan में। फ्रेंड, अगर आप YouTube पर कुछ भी चीज़ सर्च करते हैं तो वो सर्च हिस्ट्री में पूरा दिख जाता है कि आपने क्या-क्या सर्च करके रखा था, या फिर आप YouTube पर जो भी कंटेंट देखते हैं, जो भी वीडियो देखते हैं, वो वॉच हिस्ट्री में रहता है कि आपने क्या-क्या वॉच किया है। लेकिन फ्रेंड, यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि YouTube पर पहले जो वॉच हिस्ट्री और सर्च हिस्ट्री को डिलीट करने का जो ऑप्शन हमें मिलता था वो पूरी तरह से चेंज हो चुका है। अब आपको अगर सर्च हिस्ट्री या वॉच हिस्ट्री को डिलीट करना है तो कुछ अलग तरीके से आपको डिलीट करना होगा, तभी आप YouTube के सर्च हिस्ट्री और वॉच हिस्ट्री दोनों को डिलीट कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही चीज़ बताने वाला हूं कि आखिर हम YouTube के सर्च हिस्ट्री और वॉच हिस्ट्री को परमानेंटली डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में YouTube को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फ्रेंड, यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि YouTube का जो सर्च हिस्ट्री है और वॉच हिस्ट्री, इन दोनों को डिलीट करने का दो तरीका है। जिसमें से पहला तरीका है कि यहाँ पर आपको अगर सर्च हिस्ट्री को डिलीट करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे सर्च यहाँ पास हैं। तो इनमें से जिसको भी आपको डिलीट करना है सिंपली आप उस सर्च पे क्लिक करके थोड़ी देर ऐसे रखेंगे तो यहाँ पर नीचे के साइड आपको ऑप्शन मिल जाता है रिमूव का। तो सिंपली आपको रिमूव पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से आप एक एक करके एक एक ठो यहाँ पर सर्च को सेलेक्ट कर करके आप उसे डिलीट कर सकते हैं। उसी तरह फ्रेंड, यहाँ पर अगर आपको वॉच हिस्ट्री को अगर डिलीट करना है तो नीचे के साइड यहाँ पर आप लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे। लाइब्रेरी पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड, यहाँ पर ऊपर के साइड आप देख सकते हैं कि यहाँ पास जो हमने वॉच करके रखा है उसका पूरा वॉच हिस्ट्री यहाँ पास आपको देखने को मिल जाता है। तो इसमें से जिस वॉच हिस्ट्री को आपको डिलीट करना है सिंपली आपको यहाँ पास नीचे के साइड एक थ्री डॉट का आइकन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे के side remove from watch history का ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको रिमूव फ्रॉम वॉच हिस्ट्री पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वॉच हिस्ट्री से हमने जिसे डिलीट किया है वो यहाँ से हट गया है। तो फ्रेंड, इस तरह से आप YouTube में सर्च हिस्ट्री या वॉच हिस्ट्री को एक एक करके सेलेक्ट कर करके आप इस तरह से डिलीट कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, अगर आपके YouTube में अगर सर्च हिस्ट्री या फिर वॉच हिस्ट्री ज़्यादा हो गया है और आप उन्हें सभी को एक साथ सेलेक्ट करके डिलीट करना चाहते हैं तो उसके लिए फ्रेंड यहाँ पर ऊपर के साइड आपको अपने प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, आपको सेटिंग पे क्लिक करना है।
सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है मैनेज ऑल हिस्ट्री का। तो सिंपली आपको मैनेज ऑल हिस्ट्री पे क्लिक करना है। मैनेज ऑल हिस्ट्री पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि YouTube history लिखा हुआ है और यहाँ पर नीचे के साइड आपको एक ऑप्शन मिलता है डिलीट का। अगर आप अपने YouTube search history या फिर वॉच हिस्ट्री को पूरी तरह से डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको डिलीट का ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको इस डिलीट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन मिलते हैं। पहला है डिलीट टुडे, फिर डिलीट कस्टम रेंज और delete all time. Delete today का मतलब है कि आज आपने जो सर्च किया है youtube पर, जो वॉच किया है, उसे आप डिलीट टुडे पे क्लिक करके उसे बस डिलीट कर सकते हैं। डिलीट कस्टम रेंज यानी कि आप जैसे कि वहाँ पर डेट को सेलेक्ट कर देंगे, इस तरह से यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आएगा कि यहाँ पर आप किस डेट से लेकर किस डेट तक का सर्च हिस्ट्री या वॉच हिस्ट्री को डिलीट करना चाहते हैं, तो यहाँ से आप उस तरह से भी सेलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर तीसरा ऑप्शन आता है डिलीट ऑल टाइम का। इसका मतलब है कि आप YouTube में अब तक जितना कुछ सर्च किए हैं, जितना कुछ वॉच करके रखे हैं, वो डिलीट ऑल टाइम पे क्लिक करके आप उसे पूरी तरह से YouTube का पूरा सर्च हिस्ट्री और वॉच हिस्ट्री को आप एक साथ सभी के सभी को डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप सभी को डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट ऑल टाइम पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड ऑप्शन मिल जाता है डिलीट का। सिंपली आपको इस डिलीट पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो YouTube का वॉच हिस्ट्री है और सर्च हिस्ट्री है दोनों यहाँ पर कंप्लीट डिलीट हो चुका है। इसके बाद फ्रेंड यहाँ पर आपको नीचे के साइड ओके पे क्लिक कर देना है। डिलीट करने के बाद फ्रेंड अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे YouTube के वॉच हिस्ट्री में यहाँ से पूरा ही वॉच हिस्ट्री जो है वो डिलीट हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर सर्च हिस्ट्री में भी आप देख सकते हैं कि सर्च हिस्ट्री में भी सब कुछ जितना हमने सर्च करके रखा था वो सभी यहाँ से डिलीट हो चुका है। तो फ्रेंड इस तरह से आप अपने YouTube के सर्च हिस्ट्री और वॉच हिस्ट्री दोनों को आप दोनों तरीकों से बिल्कुल ईजी तरीके से आप भी डिलीट कर सकते हैं।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल भी रहा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने फ्रेंड एंड फैमिली में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।